Hey everyone, once again welcome back to my to channel. How's you all? I hope you are doing great. So आज की वीडियो में हम Bsc Nursing के सिलेबस को डिस्कस करेंगे। जो आपका 2024 का सिलेबस रहेगा वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, आप लोग जो Bsc Nursing करने जा रहे हैं या फिर जिन्होंने Bsc Nursing का सोचा है या फिर वेट कर रहे हैं अपना कॉलेज अलॉटमेंट होने का, तो उन स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी है, उनको पता होना चाहिए उनका जो कोर्स है, जो भी वो डिग्री करने जा रहे हैं, जैसे Bsc Nursing का कोर्स करने जा रहे हैं या सोचा है उसके बारे में, तो आप लोगों को पता होना चाहिए उसमें कितने Semesters होते हैं, आपका जो कोर्स है वो कितने ईयर्स का होता है, उसमें कौन-कौन से subjects होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए जो कि हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, सो वीडियो को ध्यान से देखना, एंड तक देखना। अगर चैनल पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना with bell notification on, so that next video की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। So let's get started with the today's video. तो जैसे कि आप लोगों को पता है, जो Bsc Nursing का कोर्स रहता है हमारा 4 इयर्स की ये डिग्री रहती है, ठीक है, जिसमें 8 सेमेस्टर होते हैं। ठीक है, तो 1 टू 8 सेमेस्टर जो भी आपका सिलेबस रहता है वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करते हैं। उससे पहले हम बात कर लेते हैं आईएनसी सिलेबस की। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूँगी। तो पहला आता है हमारा आईएनसी सिलेबस। देखिए, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ और अब फिर बोल रही हूँ, जब भी आप एडमिशन लोगे तो मेक श्योर जो आपका कॉलेज है वो आईएनसी के अंडर एफिलेटेड हो। ठीक है, ओके, सो सिलेबस रहेगा आपका आईएनसी के अकॉर्डिंग। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, और आपका कॉलेज भी आईएनसी के अंडर एफिलेटेड होना चाहिए, तभी उसकी मान्यता होगी जो भी आपकी डिग्री रहेगी। नेक्स्ट आ गया आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम, जो एग्जाम यूनिवर्सिटी कंडक्ट करती है, जो आपका फाइनल एग्जाम होता है वो रहेगा। नेक्स्ट आ गया आपका नॉन यूनिवर्सिटी एग्जाम, मतलब जो कॉलेज कंडक्ट करता है, जो सेशनल हम एग्जाम बोलते हैं वो रहेंगे। नेक्स्ट आ गया आपका practical module. Practical module means आपके सिलेबस में कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिनका प्रैक्टिकल करवाना जरूरी होता है, तो कुछ प्रैक्टिकल मॉड्यूल्स रहेंगे वो आपके कॉलेज में करवाए जाएंगे। लास्ट आ गया आपका clinical duty according to subject. ठीक है, जिस सब्जेक्ट की नीड है कि इसकी क्लिनिकल ड्यूटी लगेगी तो आपका वहाँ पे रहेगा, जो भी आईएनसी के अकॉर्डिंग आपका क्लिनिकल ड्यूटीज आ रहेंगे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, वो आपका कॉलेज वहाँ पे परफॉर्म करेगा। तो इस तरीके से आपका सिलेबस रहेगा। चलिए अब बात करते हैं subjects की। सबसे पहले डिस्कस करेंगे फर्स्ट सेमेस्टर में आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं। First one is communicative English. देखिए, जो आपका Bsc Nursing होता है, ठीक है, वो सारा इंग्लिश बेस्ड होता है, मतलब वहाँ पे कोई भी सिलेबस या, अ, जो भी आपकी बुक्स होती हैं वो हिंदी में नहीं होती हैं, आपको टोटली इंग्लिश में ही स्टडी करनी पड़ती है। तो वहाँ पे आपको एक इंग्लिश सब्जेक्ट भी पढ़ना पड़ता है, सो that जिन बच्चों की इंग्लिश थोड़ी पुअर है, वो आपस में कम्युनिकेट नहीं कर पाते इंग्लिश में, तो वो थोड़ी इम्प्रूव हो जाए। ठीक है, तो फर्स्ट हो गया आपका कम्युनिकेटिव इंग्लिश। नेक्स्ट आ गया आपका एनाटॉमी, अप्लाइड एनाटॉमी। एनाटॉमी में क्या होता है, जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल आपका हार्ट हो गया, ठीक है, हार्ट का स्ट्रक्चर है, उसको हम एनाटॉमी में स्टडी करेंगे। ठीक है, और फिजियोलॉजी क्या है, नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका applied physiology. Anatomy and physiology के बारे में मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। एनाटॉमी में हम स्टडी करेंगे स्ट्रक्चर को, जितने भी हमारे बॉडी के ऑर्गन्स हैं, ठीक है, उनका क्या स्ट्रक्चर है उनके बारे में यहाँ पे स्टडी करेंगे, और उन ऑर्गन्स का क्या फंक्शन है, जैसे लीवर का क्या फंक्शन है, हार्ट का क्या फंक्शन है, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे फिजियोलॉजी में। मीन्स एनाटॉमी में आप स्ट्रक्चर को स्टडी करेंगे एंड फिजियोलॉजी में आप थ्योरेटिकल स्टडी करेंगे उसी चीज को, मतलब ऑर्गन्स को, ऑर्गन्स के स्ट्रक्चर हम एनाटॉमी में स्टडी करेंगे और थ्योरेटिकली हम स्टडी करेंगे फिजियोलॉजी में। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। Come to the next subject applied psychology. देखिए नर्सिंग में साइकोलॉजी क्यों जरूरी है, तो साइकोलॉजी क्या होता है, स्टडी ऑफ बिहेवियर, किसी भी पर्सन के बिहेवियर को स्टडी करना, दैट इज कॉल्ड साइकोलॉजी। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर हम नर्सिंग के फील्ड में जा रहे हैं, ठीक है, हमने पेशेंट को समझना है, उसके बिहेवियर को समझना है, तो हमें साइकोलॉजी पढ़ना पड़ेगा, हमें साइकोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए, सो that हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। और सब्जेक्ट है हमारा अप्लाइड सोशोलॉजी, ठीक है। सोशोलॉजी में क्या होता है, स्टडी ऑफ सोशल लाइफ। देखो हम सोसाइटी में रहते हैं तो हमें एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे, तो एक दूसरे के बारे में हमें पता भी होना चाहिए, ठीक है। तो सोशोलॉजी का मतलब होता है study of social life, social change and social causes. तो ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, इसीलिए हम यहाँ पे सोशोलॉजी की स्टडी करेंगे। नेक्स्ट सब्जेक्ट आए आगे आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट नर्सिंग फाउंडेशन, ठीक है। ये एक नर्सिंग का बेस है, मतलब जो आपका मेन सब्जेक्ट है। इसमें क्या होगा, क्या आप लोग स्टडी करेंगे, जैसे इंजेक्शन लगाना, ठीक है, पेशेंट से कैसे डील करना है, जितने भी डेमोन्स्ट्रेशन होते हैं, जितने भी प्रैक्टिकल हो, होंगे आपके, वो इसके अंडर आएंगे, ठीक है। मतलब आपको पेशेंट के बारे में जितनी भी चीज़ें पता चलेंगी, इंजेक्शन कैसे लगाना है, पेशेंट को केयर कैसे प्रोवाइड करनी है, पेशेंट से कैसे डील करना है, ये सारी चीज़ें आप नर्सिंग फाउंडेशन में पढ़ोगे, ठीक है। कुछ पार्ट आपका नर्सिंग फाउंडेशन का फर्स्ट सेमेस्टर में होगा और कुछ आपका सेकंड में होगा।
चलिए अब बात करते हैं सेकंड सेमेस्टर की। सेकंड सेमेस्टर में जो आपके सब्जेक्ट रहते हैं अप्लाइड बायोकेमिस्ट्री, फर्स्ट सब्जेक्ट रहता है आपका बायोकेमिस्ट्री का। बायोकेमिस्ट्री में क्या होता है, जैसे कार्बोहाइड्रेट होता है उसकी डाइजेशन कैसे होती है, प्रोटीन की डाइजेशन कैसे होती है, तो ये सारी चीज़ें कवर होंगी आपकी बायोकेमिस्ट्री में। Next is applied nutrition and dietetics. देखिए न्यूट्रिशन क्या होता है, जब हम खाना खाते हैं, ठीक है, जो भी हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है खाना, तो उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं। तो न्यूट्रिशंस में क्या क्या होता है, such as protein, fat, carbohydrates, mineral, है ना, विटामिन्स एंड वाटर। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन में, ठीक है। विटामिन्स का क्या रोल है, कार्बोहाइड्रेट का क्या रोल है, वाटर का क्या रोल है हमारी बॉडी में, तो ये कवर होगा आपका न्यूट्रिशन में। नेक्स्ट आता है आपका अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी। देखो माइक्रोबायोलॉजी में हम क्या स्टडी करेंगे, माइक्रोब्स को, ठीक है। जैसे कि हमें पता है हमें फीवर होता है या फिर कोई इन्फेक्शन हो रहा है, तो किसकी वजह से हो रहा है, पैरासाइट की वजह से हो रहा है, बैक्टीरिया, फंगस या फिर वायरस की वजह से हो रहा है, तो वो चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ेंगे, इसमें माइक्रोबायोलॉजी में स्टडी करेंगे उन चीज़ों को।
नेक्स्ट आ गया आपका नर्सिंग फाउंडेशन। देखो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसका जो एक पार्ट है वो हम फर्स्ट सेमेस्टर में कवर करेंगे और सेकंड पार्ट जो है हमारा वो रहेगा हमारा सेकंड सेमेस्टर में, ठीक है। इसमें हम नर्सिंग के बारे में सारा एक्सप्लोर करेंगे, इंजेक्शन ऑल that, ये सारी चीज़ें रहेंगी आपकी नर्सिंग फाउंडेशन में और इसकी आपकी ट्रेनिंग भी लगेगी हॉस्पिटल में। नेक्स्ट आ गया आपका health nursing informatics and technology. इसके अंडर हम हेल्थ नर्सिंग के बारे में पढ़ेंगे, नई नई इंफॉर्मेशंस को गेन करेंगे। बाकी नर्सिंग में कौन कौन सी टेक्नोलॉजी हमने यूज़ करनी है, कौन कौन सी नई टेक्नोलॉजी आ रही हैं, कैसे उनका यूज़ किया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे हेल्थ नर्सिंग इंफॉर्मेटिक्स में। ओके, ये हो गया हमारा second semester. Come to the third semester. Okay, so third semester के अंडर हमारे सब्जेक्ट रहेंगे। First one is applied microbiology and control in including safety. देखो माइक्रोबायोलॉजी के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया सेकंड सेमेस्टर में, ठीक है। इसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्टडी करेंगे और उनको कैसे कंट्रोल करना है वो चीज़ें भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए जैसे आप Bsc Nursing करने जाओगे तो आप बहुत सारी चीज़ों को लर्न करोगे, ऑलमोस्ट आप सारी चीज़ें सीख जाओगे कि हमारी बॉडी क्या है, हमारी बॉडी में कितने ऑर्गन्स हैं, बीमारियाँ क्या हैं, किसकी वजह से हो रही हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको पता लग जाएंगी। नेक्स्ट आता है हमारा फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी में हम पढ़ेंगे ड्रग्स के बारे में, जितनी भी ड्रग्स होते हैं उनको स्टडी करेंगे, कौन सी ड्रग किसके लिए यूज़ की जाती है, ठीक है। जैसे हमें कभी इन्फेक्शन होता है तो डॉक्टर हमें एंटीबायोटिक दे देते हैं। अब एंटीबायोटिक में भी बहुत सारी ड्रग्स आती हैं, तो इन सारी चीज़ों का आपको आपको पता चलेगा फार्माकोलॉजी में, ठीक है। फार्माकोलॉजी जो आपका सब्जेक्ट होता है उसमें आप ड्रग्स को स्टडी करोगे। नेक्स्ट आ गया आपका पैथोलॉजी। पैथोलॉजी सब्जेक्ट में क्या है, जो भी डिजीज़ कंडीशन होती है, ठीक है, उसके बारे में आप स्टडी करोगे। जो भी हमें डिजीज़ हो रही है वो किसकी वजह से हो रही है, उसकी पैथोफिजियोलॉजी क्या है, तो उसको पूरी डिटेल में हम पढ़ेंगे पैथोलॉजी के अंडर। नेक्स्ट आ गया आपका एडल्ट हेल्थ नर्सिंग वन, ठीक है, ये पार्ट वन रहेगा विद इंटीग्रेटेड पैथोफिजियोलॉजी। तो इसमें हम एडल्ट हेल्थ नर्सिंग के बारे में पढ़ेंगे, एडल्ट में जितनी भी डिजीज़ कंडीशंस होती हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और साथ के साथ उसकी पैथोफिजियोलॉजी क्या है, किसकी वजह से हो रही है, क्या रीज़न है, ये सारी चीज़ें इसमें आपकी कवर हो जाएंगी। नेक्स्ट है आपका फोर्थ सेमेस्टर। फोर्थ सेमेस्टर में आपका फार्माकोलॉजी का पार्ट टू रहेगा, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर में पार्ट वन था और फोर्थ सेमेस्टर में आपका पार्ट टू है, जिसमें हम ड्रग्स को ही स्टडी करेंगे। नेक्स्ट आपका पैथोलॉजी का भी पार्ट टू रहेगा और साथ में जुड़ गया यहाँ पे जेनेटिक्स। जेनेटिक्स क्या होता है, जेनेटिक्स में हम R N A D N A पढ़ा है ना, उसको स्टडी करेंगे। जेनेटिक्स होता क्या है, it is the study of how genes and how traits are pass down from one generation to the next generation, ठीक है। मतलब हमने यहाँ पे जीन को स्टडी करना है, तो ये हम पढ़ेंगे किसमें, जेनेटिक्स में। पैथोलॉजी का मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है लास्ट सेमेस्टर में। नेक्स्ट आता है हमारा एडल्ट हेल्थ नर्सिंग, ठीक है, ये भी आपका थर्ड सेमेस्टर में रहेगा पार्ट वन, और पार्ट टू रहेगा आपका यहाँ पे फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका professionalism, professional values and ethics including. Ethics क्या होता है? रूल एंड रेगुलेशन। तो रूल एंड रेगुलेशन के बारे में भी हम यहाँ पे पढ़ेंगे। नर्सिंग क्या है, ये प्रोफेशन कैसा है, यहाँ पे क्या क्या रूल रेगुलेशन होने चाहिए, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाएंगी। ओके, सो अब बात करते हैं फिफ्थ सेमेस्टर की। फिफ्थ सेमेस्टर में आपके सब्जेक्ट रहेंगे, first one is child health nursing part one, ठीक है। चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग में क्या स्टडी हम करेंगे? देखिए, चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग जो होता है एक स्पेशलाइज्ड फील्ड होती है नर्सिंग में, जिसमें हम इन्फेंट्स, चिल्ड्रन एंड एडोलोसेंट की physical, behaviour and mental health को असेस करते हैं, मतलब इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। चाइल्ड मतलब स्पेशली है कि हम चाइल्ड के बच्चों के बारे में यहाँ पे स्टडी करेंगे, कौन कौन सी डिजीज़ कंडीशन होती है, बच्चों के एज ग्रुप क्या क्या होते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें इसमें कवर होंगी। नेक्स्ट आ गया आपका मेंटल हेल्थ नर्सिंग। देखो, मेंटल हेल्थ नर्सिंग से ही पता चला है कि हमने मेंटल हेल्थ के बारे में पढ़-, पढ़ना है, ठीक है। जो लोग मेंटली अपसेट होते हैं, जो मेंटली डिजीज़ कंडीशंस होती हैं, कौन-कौन सी होती हैं, उनको हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। जैसे डिप्रेशन हो गया, है ना, सीजोफ्रेनिया हो गया, तो ये सारी डिजीज़ कंडीशन हम इसमें कवर करेंगे। नेक्स्ट आ गया आपका कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, ठीक है। कम्युनिटी में जाके हमने लोगों को हेल्थ प्रोवाइड करनी है, उनके बारे में जानना है, इंटर आईपीआर मेंटेन करना है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप कम्युनिटी में जाके, मतलब गांव में जाके, ठीक है। क्योंकि हर कोई शहर को बिलोंग नहीं करता, कुछ बच्चे कम्युनिटी से भी आते हैं तो उनको पता होगा कम्युनिटी का रहना सहना क्या होता है। तो कम्युनिटी में भी आपकी पोस्टिंग होती है, ठीक है। यहाँ भी आपकी वन मंथ की ट्रेनिंग होती है, मतलब आप रोज़ कम्युनिटी में जाओगे, लोगों से मिलोगे और उनके बारे में जानोगे। नेक्स्ट आ गया educational technology and nursing education, ठीक है। नर्सिंग के बारे में आपको जाना है, नर्सिंग में क्या-क्या, अ, टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं, ठीक है, आपको कैसे स्टडी करना है, आपको कैसे स्टडी करवाया जा रहा है, कौन सा मेथड यूज़ किया जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देखोगे। नेक्स्ट आ गया आपका introduction to forensic nursing and Indian. Next है सिक्स्थ सेमेस्टर। सिक्स्थ सेमेस्टर में आपके जो सब्जेक्ट रहेंगे, फर्स्ट वन है चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग टू, ठीक है। फिफ्थ सेमेस्टर में पार्ट वन था, यहाँ पे पार्ट टू है चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। सेकंड आपका रहेगा मेंटल हेल्थ नर्सिंग का part two, part one fifth semester में था। नेक्स्ट आ गया आपका यहाँ पे nursing management and leadership. Nursing management में क्या होता है, इस सब्जेक्ट में आप बहुत सारी चीज़ें सीखोगे। लीडरशिप क्या होता है, डिसीजन मेकिंग क्या होती है, कैसे हमने डिसीजन लेना है, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ से आप सीखोगे और आपके वो काम आएगी जब भी आप हॉस्पिटल में ड्यूटी करोगे, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी। तो ये किससे रिलेटेड है, फीमेल से, ठीक है। मतलब ऑब्स्टेट्रिक मीन्स बच्चे को कंसीव करने से लेके बच्चे के पैदा होने तक जितना भी प्रोसेस है उसमें क्या-क्या होता है, तो ये चीज़ हम पढ़ेंगे यहाँ पे। और एक फ़ीमेल में क्या प्रॉब्लम आ रही है, जैसे फॉर एग्जांपल ले लो किसी के बेबी नहीं हो रहा है, कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके क्या-क्या रीज़न है, क्या-क्या बीमारियाँ हो सकती हैं, तो ये सारी चीज़ें हम फीमेल से रिलेटेड सारी चीज़ें पढ़ेंगे, ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी। नेक्स्ट आ गया आपका सेवन्थ सेमेस्टर। सेवन्थ सेमेस्टर में आपका फर्स्ट सब्जेक्ट है community health nursing part two, ठीक है। ये ऑलरेडी हम, अ, फिफ्थ सेमेस्टर में डिस्कस कर चुके हैं, वहाँ पे पार्ट वन था, यहाँ पे आपका पार्ट टू रहेगा।
नेक्स्ट है आपका नर्सिंग रिसर्च एंड स्टैटिस्टिक्स। देखिए नर्सिंग रिसर्च से हमें हेल्प मिलती है, मतलब हम हेल्थ के बारे में जान पाते हैं, नॉलेज मिलती है और हेल्थ को कैसे प्रमोट करना है, पर्सनस को कैसे केयर प्रोवाइड करनी है, उनकी प्रॉब्लम्स को, डिसेबिलिटीज़ को कैसे समझना है, तो ये सारी चीज़ें हम नर्सिंग रिसर्च में सीखते हैं। और स्टैटिस्टिक्स में आपका थोड़ा सा मैथ होता है जिसको आपने यहाँ पे स्टडी करना है। रिसर्च में एक चीज़ और आपको करनी होती है, आपको एक टॉपिक सेलेक्ट करना होता है अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, उस पर आपको पूरा रिसर्च करना होता है, कब कहाँ से कैसे शुरू हुआ। जैसे मलेरिया ले लो फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने इस पर स्टडी करनी है तो इसको आपका पूरा स्टडी करना पड़ेगा, कहाँ पर क्या चीज़ है। जैसे आप सेवन्थ सेमेस्टर में जाओगे, फोर्थ ईयर में जाओगे, एंटर होगे, तो आपको सारी चीज़ें ये यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी और आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें समझ भी आ जाएंगी। नेक्स्ट आ गया आपका मिडवाइफरी, ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनोकोलॉजिकल। ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया, ठीक है। वहाँ पे सिक्स सेमेस्टर में आपका पार्ट वन था और सेवन्थ सेमेस्टर में आपका पार्ट टू है। एट्थ सेमेस्टर में आपका रहता है इंटर्नशिप। यहाँ पे आपकी कोई स्टडी नहीं होगी, सिर्फ आपकी इंटर्नशिप होगी सिक्स मंथ के लिए। आपको किसी हॉस्पिटल में पोस्टेड कर दिया जाएगा, ठीक है। वो आपका कॉलेज डिसाइड करेगा कि आपको कहाँ भेजना है इंटर्नशिप के लिए। जैसे डॉक्टर्स की होती है ना, जो एम बी बी एस करते हैं उनकी इंटर्नशिप होती है हॉस्पिटल में, वैसे ही Bsc Nursing वालों की भी इंटर्नशिप होती है सिक्स मंथ के लिए। उसके लिए आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलता है जब आपकी इंटर्नशिप हो जाती है। और भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जो प्रैक्टिकल के लिए रिक्वायर्ड होते हैं अकॉर्डिंग टू I N C. जैसे कि आपका चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग हो गया, उसकी पोस्टिंग भी आपकी हॉस्पिटल में ही होती है। फाउंडेशन नर्सिंग और चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग, इन दोनों की पोस्टिंग आपकी होती है हॉस्पिटल में। बाकी एक आपका सब्जेक्ट रहता है मेंटल हेल्थ नर्सिंग, उसकी पोस्टिंग आपकी होगी मेंटल हॉस्पिटल में, ठीक है। हॉस्पिटल कौन सा होगा वो आपका कॉलेज डिसाइड करता है, ठीक है। बाकी आवर्स कितने होते हैं, कितने दिनों के लिए आपको हॉस्पिटल जाना है, मेंटल हॉस्पिटल में कितने दिनों तक आपकी ट्रेनिंग होगी, वो I N C के आवर्स के अकॉर्डिंग होगा। एक सब्जेक्ट आपका होता है कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, ठीक है। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में आपको कम्युनिटी में जाना होता है, मतलब किसी रूरल एरिया में आपको पोस्ट कर दिया जाता है। वहाँ पे आप डेली जाते हो, लोगों के साथ कम्युनिकेट करते हो, उनकी प्रॉब्लम्स को पूछते हैं और उसके अकॉर्डिंग उनको हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। तो ये आपके सारे जो सब्जेक्ट हैं जिनकी पोस्टिंग होती है प्रैक्टिकल बेस्ड है, इनका प्रैक्टिकल भी होता है फाइनल में, ठीक है। सो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। So that's all about today's video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.